आपकी ऑलमोस्ट बीस क्लास हो चुकी है, नहीं
हम्म।
बीस बाईस क्लास और होगी। आज मैंने सोचा कुछ remedies का आपको बताता हूँ कि आप स्वयं के लिए भी ट्राई कर सकते हैं, और इस बीच में यदि आपने जो भी अपने नियर एंड डियर का फैमिली फ्रेंड्स जिसका भी कुंडली वगैरह यदि देखे होंगे या देखेंगे तो उनको भी आप कुछ सजेस्ट करेंगे, ठीक है। यहाँ जो मैं आपको बताऊंगा ये मेरा अपना प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस है, मेरा अपना प्रैक्टिकल नॉलेज है। मैंने अब तक आपको जो भी बताया उसमें कहीं मैंने आपको ये फोर्सफुली नहीं कहा कि जो मैं बता रहा हूँ यही मानो, यही मानना है, यही सत्य है। ना मैंने वो सिस्टम फॉलो किया है और ना मैं किसी को ऐसा दबाव देता हूँ। सोचने की, समझने की, हर एक आदमी को एक्सपेरिमेंट करने की स्वतंत्रता है, ठीक। जैसे हम ASTROLOGY में प्रेडिक्शन एक पार्ट है, वैसे ही remedies भी एक पार्ट है और बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट है। यदि remedies आपके पास नहीं हो तो बस वही बात है जैसे एक डॉक्टर है, उस डॉक्टर के पास आप जाओ, बस वो बीमारी बता देगा, हाँ ये बीमारी है जाइए, कोई फ़ायदा नहीं, कोई क्यों जाएगा। वैसे ही हमारे फील्ड में है, यदि आप remedies आपके पास नहीं है तो कोई आपके पास क्यों आएगा, ठीक है। तो अब सामान्यतः जैसे ही लोग, कई लोग ऐसा नॉर्मली जब कंसल्टेशन लेते हैं तो उनका प्रश्न ये होता है कि कृष्णमूर्ति पद्धति में तो कृष्णमूर्ति जी ने रेमेडी बताई नहीं, रेमेडी तो है नहीं, तो आप क्या रेमेडी बताएंगे, कैसे रेमेडी बताएंगे। अलग अलग लोगों के क्वेश्चन होते हैं। कई बार मैंने पीछे भी वीडियो बनाया है अलग अलग, बाकी यहाँ भी मैं आपको बता रहा हूँ क्योंकि आप सीख रहे हैं तो इसलिए वो मैं कॉन्सेप्ट आपको बता रहा हूँ कि कैसे मैं वर्क करता हूँ और मैंने कैसे remedies को समझा है, ठीक। एक बात समझिए कि यदि आपकी कुंडली में कोई भी ग्रह, मान लेते हैं शुक्र, वो फाइव नाइन का रिजल्ट दे रहा है, तो दुनिया की ऐसे कोई भी रेमेडी नहीं है जो उसको सिक्स अलेवन में बदल दे। समझ में आ रही है बात? यानी यदि वो फाइव नाइन का रिजल्ट दे रहा है तो फाइव नाइन ही रहेगा, वो सिक्स अलेवन टू सिक्स अलेवन ऐसा कभी नहीं बदलेगा, कभी चेंज नहीं होगा। क्लियर है? तो मेरा ये मानना है कि जो भी आप कुंडली देख रहे हैं तो सबसे पहले तो जो कंसेप्ट है प्रेडिक्शन करने का, आपका कुंडली के स्ट्रेंथ को समझने का, वो क्लियर होना चाहिए। क्योंकि वो यदि क्लियर नहीं है, उसमें आपको कॉन्फिडेंस नहीं है, तो फिर रेमेडी किसी काम की नहीं रह जाएगी। समझ रहे हैं? ये सेम चीज़ें डॉक्टर के पास भी होती हैं, सेम चीज़ें, सेम कॉन्सेप्ट। बहुत से डॉक्टर के पास आप जाएंगे, जैसे किसी का कोई तबीयत खराब है, वो गया डॉक्टर के पास, एक डॉक्टर ने चार पांच दवाएं लिखी, सेम नहीं फायदा हुआ, दूसरे डॉक्टर के पास गया, वो बोला अरे ये बीमारी ही नहीं है, ये दवा लिख दिया, बीमारी है दूसरी है, चलो ये दवा लो जाओ सही हो जाएगा। समझ रहे हैं? होता है ना ऐसा।
यानी दवा दोनों ने लिखा, लेकिन एक ने समझा कि प्रॉब्लम क्या है एक्चुअल, उसके आधार पर दिया, सही हो गया। दूसरे ने दिया लेकिन सही नहीं हुआ। तो कहने का तात्पर्य है कि आप कुछ भी उल्टा सीधा कोई भी उपाय आप बता दोगे, आप सोचो उससे लाभ हो जाएगा, नहीं होगा। बहुत से लोग ऐसे मिलते हैं कंसल्टेशन के दौरान ही लोगों का जो एक्सपीरियंस होता है, कई बार लोग बताते हैं कि हमने ये मंत्र जाप किया, किसी का ये है कि हम एक एक घंटे पूजा करते हैं तो हमने ये जप कराया, ये अंगूठी पहनी, बहुत सारी, लेकिन हमें उससे लाभ नहीं हुआ। ठीक है, तो लाभ नहीं हुआ तो एक्चुअल में पहले ये जानना है कि क्या वो आपके लिए आवश्यक है या नहीं है, ये भी तो जरूरी है ना। पैरासीटामोल मान लो एक दवा है जिससे बुखार सही होता है, अब आपको बुखार होगी तब तो आपके लिए वो काम करेगा, बुखार नहीं है तो वो आपके लिए किसी काम का नहीं है, वो खा के भी क्या होगा, कोई फायदा नहीं। तो इसलिए प्रेडिक्शन सबसे महत्वपूर्ण इसलिए है कि आप कुंडली के स्ट्रेंथ को समझ सकें, और जब वो आप समझ सकें तो उसके हिसाब से आप remedies बता सकते हैं, दे सकते हैं। ठीक है, मैं अपना प्रैक्टिकल अपना एक्सपीरियंस बता रहा हूँ। मैंने पीछे भी कई बार बताई है, मैं स्वयं के ही मेरे अपने जीवन में ही घटनाक्रम हुए जिसके कारण मैं ये ASTROLOGY फील्ड में आया। और वो चीज़ें जो एक टाटा की गाड़ी है, टाटा मैजिक, टाटा मैजिक गाड़ी, वो आया तो काफ़ी चला था लेकिन वो सक्सेस नहीं रहा। ठीक, तो वो टाटा मैजिक गाड़ी मैंने भी ली थी और मेरे ही शहर में एक स्पेयर पार्ट्स की उनकी दुकान है, लगभग पैंतीस अड़तीस साल से ऊपर हो गया होगा या चालीस साल हो गया होगा उनको दुकान चलाते हुए, मतलब अपनी जवानी में स्टार्ट किए थे, बूढ़े हो गए। मतलब वो इतना बिगड़ता था, पार्ट्स उनमें मिलता था, तो बोले कि यार इतना तो हमने आज तक किसी को नहीं देखा जो इतनी चीज़ें ख़राब होती हैं। कभी भी कुछ भी बिगड़ जाए, नीचे एक क्रॉस बोल्ट होता है, वो जल्दी ख़राब नहीं होता, वो क्रॉस बोल्ट <laughs> एक महीने में दो बार ख़राब हो गई, टूट गया। आप समझ रहे हैं? <laughs> ऐसी ऐसी चीज़ें होती थी। किंग पिन का छः महीने में दो बार किंग पिन खराब हो गया, हैंडल में होता है। तो आधा मैकेनिक तो मैं खुद बन गया था, कहाँ क्या होता है, क्या क्या फंक्शन है। ठीक, गाड़ी अल्टीमेट बेचना पड़ा, बहुत ट्रांसपोर्ट वाले काम में भी नुकसान हुआ, समझे। <laughs> मतलब एक मैंने आपको एग्जाम्पल दी है। उस दौरान मैंने नीली अंगूठी पहना था, ओपल पहना था, स्टोन, और ओनेक्स पहना था, तीन स्टोन थे। एक ज्योतिषी महोदय ने सजेस्ट किया था, बीच बीच में और बहुत सारे उपाय होते रहते थे, कहीं कहीं से पढ़ के कोई फिर कंसल्टेशन लेके उसने बताया ये सारी चीज़ें, लेकिन कहीं से कोई लाभ नहीं हुआ। ठीक, क्यों नहीं हुआ, ये इंपॉर्टेंट फैक्टर। अब मैं ये कहूँ कि अरे वो सब बकवास है, इससे कुछ नहीं होता, रत्नों से कुछ नहीं होता, उपायों से कुछ नहीं होता, मैंने मंत्र जप किया उस मंत्रों से कुछ नहीं हुआ, कोई फायदा नहीं। सब फायदे इसलिए नहीं है कि अनफॉर्चुनेटली जितने लोगों से मैंने कांटेक्ट किया किसी ने उस चीज़ पे फोकस नहीं किया कि क्या एक्चुअल में ये काम मेरे लायक है या नहीं। सबने सिर्फ उपाय ही बताए। मेरी कुंडली में शनि जो फोर्थ कस्पल सबलॉर्ड है वो चार छः दस बारह का रिजल्ट दे रहा है, चार और बारह का। तो चार और बारह, बारहवां भाव खर्चा भी है, बारहवां भाव इन्वेस्टमेंट भी है। तो गाड़ी खरीदना कभी इन्वेस्टमेंट नहीं होती, 99% नहीं होती, वो खर्चा ही है, एक लायबिलिटीज को बढ़ा देता है। वो भी आपने ट्रांसपोर्ट वाली खरीदी कि आप पैसा कमाएंगे, लेकिन उसमें उतना ही ज़्यादा रिस्क है, तो वो बारह नुकसान करता है। अभी मेरी शनि की अंतर्दशा चल रही है, वहीं चार छः दस बारह अंतर्दशा के दौरान मुझे सड़क का जो कॉन्ट्रैक्ट वर्क होता है ना, ठेकेदारी, गवर्नमेंट से टेंडर लेके काम कराने का,
हम्म।
मेरे एक मित्र हैं वो काम करते हैं इस चीज़ का, तो उनका थोड़ा सा और एक बड़े कॉन्ट्रैक्टर से कांटेक्ट हुआ है, तो उन्होंने मुझे ऑफर किया कि आप चाहें तो इसमें पार्टनरशिप में हो सकते हैं, आपको कुछ नहीं करना है, सिर्फ पैसे इन्वेस्ट करने हैं, बाकी जो आपका शेयर होगा वो मिल जाएगा, ठीक है। मैंने बोला नहीं, मैं ये चीज़ नहीं कर सकता। क्यों नहीं कर सकता? क्योंकि उसमें नुकसान भी हो सकती है, ठीक है। वो काम हो आ भी सकता है, नहीं भी आ सकता है, पता नहीं क्या, चार बारह वही काम है, गाड़ी नहीं लूंगा, लेकिन चार जमीन है, बारहवां इन्वेस्टमेंट है। शनि की अंतर्दशा चालू हुई, मैंने एक जमीन ली, दूसरी जमीन की बातचीत हुई है, पॉसिबली नवंबर दिसंबर में वो भी रजिस्ट्री हो जाएगी। जमीन में इन्वेस्टमेंट है वो बढ़ेगा, फिक्स है, बढ़ना है। जो एक जमीन लिया उसका प्राइस थर्टी परसेंट बढ़ चुका है मेरे लिए सिक्स मंथ के अंदर में। तो सौ रुपये में यदि लिया गया है तो एक सौ तीस रुपये अभी उसकी मार्केट प्राइस हो चुकी है, उतना मिल रहा है सिक्स मंथ में, समझ रहे हैं? यानी मुझे गाड़ी वाला काम, ट्रांसपोर्ट वाली काम करनी ही नहीं है, चाहे कितना भी फायदा क्यों ना हो। तो अब ये है कि मैंने तो चीज़ें समझी ही नहीं थी, या मैं जिनके पास गया था वो समझा ही नहीं था। आज भी वही होता है, जैसे मैं जिसकी कुंडली देखता हूँ, आज की ही बात है, मैंने एक मैम की कुंडली देखी, वो एक साल से ASTROLOGY कर रही हैं, पढ़ रही हैं, एक साल से, यानी पिछले एक साल भी नहीं हुआ, पिछले साल अक्टूबर से पढ़ रही हैं, और कुंडली प्रेडिक्शन देना भी उन्होंने चालू कर लिया है। उनका ये कोई उपाय बताइए कि बहुत काम चले। अरे बहुत कैसे चले, याग का दरिया इसमें डूब के जाना पड़ेगा, तैरने का कोई इसमें ऑप्शन नहीं है।
जितनी प्रैक्टिकल एक्सपर्टीज है वो तो आपके पास होनी चाहिए ना। साल भर में कितना चीज़ आ जाएगा, कैसे हो जाएगा? हज़ार दो हज़ार कुंडली आपकी आंखों से गुजरना चाहिए, चीज़ें होनी चाहिए। अरुण जी ने जो चार्ट दी थी, जो डिवोर्स वाली, आगे इसके बाद जो हम remedies वाला ही हो जाएगा तो बाद में उस पर भी बताऊंगा। मैंने आपकी क्लास आज चार दिन पे हो रही है ना, उस चार दिन में आप ऑलमोस्ट मान के चलो पंद्रह से बीस घंटे मैंने उस चार्ट पे लगाए हैं। कोई ना कोई ऐसा तो पॉइंट होना चाहिए। तो एक पॉइंट मुझे मिला है जो मैं आगे डिस्कस करूंगा, फिर आप दूसरी चार्ट पे या कहीं भी आप देखेंगे कि वो कितना अप्लीकेबल है। समझ रहे हैं? मतलब वो मेरे दिमाग में घूम रहा है कि आखिर ऐसा क्यों है, क्या रीज़न हो सकती है जो पकड़ में नहीं आई। तो एक रूल मुझे मिला है, समझ। तो ऐसी बहुत सारी चीज़ें हैं जो आएंगी होगा। अभी टाइमिंग ऑफ इवेंट जब मैं आपको बताऊंगा तो वहाँ भी मिलेगा। वो मेरे स्टूडेंट भी हैं, क्लाइंट भी हैं, ऑस्ट्रेलिया में रहते हैं, उनकी जॉब का प्रेडिक्शन था, मैंने उनको जॉब का टाइमिंग दिया था, जून में नहीं हुआ। ठीक है, मैंने कई बार आपको कहा है कि मैं फेल, जो भी मेरे फेलियर्स हैं, जब सफलताएं मेरी हैं तो फेलियर्स भी तो मेरी ही हैं ना, उसमें क्या समस्या? जो फेलियर्स हैं वही आपके सक्सेस के पिलर्स बनेंगे। लेकिन यहाँ तो कई ऐसे एस्ट्रोलॉजर हैं जो अपने आप को एकदम वराहमिहिर के अवतार समझते हैं, कभी गलत ही नहीं हुआ, जो चीज़ ही नहीं, क्यों नहीं हुई। अब मैंने उनको जनवरी का टाइम दिया है, वो मैं आपको बताऊंगा किस कॉन्सेप्ट। मेरी उनसे पंद्रह बीस दिन पहले की बात हुई, या पॉसिबली एक महीना हो सकता है। वैसे ही बोले कि सर आपने टाइम दिया, हुआ नहीं, जून और जुलाई बीत गया। मैंने कहा जनवरी में हो जाएगी, तो वो भी हंसने लगे, बोले कि मेरा भी कैलकुलेशन कर रहा है कि पंद्रह नवंबर के बाद। मैंने बोला ठीक है देखते हैं, लेकिन मुझे लग रहा है जनवरी में ही होगी, दिसंबर तक नहीं होगी। ठीक है, वो जिस कॉन्सेप्ट पे देखे तो उन्होंने मुझे बताई, मैंने उनको कॉन्सेप्ट नहीं बताया। मैंने बोला कि दिसंबर के बाद जब हो जाएगी तो मैं आपको बताऊंगा, ऐसा। ठीक है, आज भी उनको पता है हर एक आदमी जो लड़ेगा, आप सौ लड़ाइयां लड़ेंगे तो पॉसिबल है एक दो चार पांच हार जाएंगे, आप लड़े ही नहीं तो आपके तो हंड्रेड परसेंट है ना, सिंपल सी बात है। नहीं तो ये चीजें होनी है। अब मेरा यहाँ remedies वाले में मैं जो आपको बता रहा हूँ, बार बार फोकस यही कर रहा हूँ कि आपका प्रेडिक्टिव पार्ट स्ट्रांग होना चाहिए कि आप कुंडली के स्ट्रेंथ को समझ सकें, फिर उस आधार पे ही आप उपाय बता सकते। ठीक, आज हम एक एग्जाम्पल लेते हैं धन के लिए। सबसे बड़ा कॉमन कंसर्न लोगों का होता है कि धन की समस्या है, धन आना चाहिए, क्या उपाय किया जाए। नहीं, क्या उपाय किया जाए कि धन आए। एक बात मैं आपसे यहां बता रहा हूं, एक ब्राह्मण देवता मुझे मिले, मेरे अपने वहीं जब मेरा अपना समय खराब चल रहा था उसी दौरान भी वो बताते ये हैं कि हम आपके लिए एक पूजा कराएंगे, उससे धन आएगा। उस ब्राह्मण देवता की कंडीशन ये है कि स्वयं की स्थिति इतनी खराब है आज के समय में भी आज के समय में भी इतनी खराब है कि लोगों का मदद ना मिले तो शायद उनके यहाँ दो समय का चूल्हा नहीं जले। इसको आप अज्ञानता कह सकते हैं, बचपना कह सकते हैं, जो भी सात आठ साल पहले की बात है, 2014 की बात है। जैसे उन्होंने कहा ना कि हम आपके लिए पूजा कराएंगे उससे पैसे आएंगे, मैंने उनको कहा नहीं, लेकिन दूसरे एक आदमी से कहा, मेरे दिमाग में आया कि यदि इनके उपाय से पैसे आ जाते तो स्वयं के लिए क्यों नहीं कर लेते हैं। समझ रहे हैं? यदि इनके पास ऐसा है पूजा जो ये कराएंगे जिससे पैसे आ जाएगा, स्वयं के लिए करना चाहिए नहीं। अचानक से वो थॉट था मन में, वो दिमाग में आ गया बात। यानी ये आप मान के चलिए कि उपाय से पैसे नहीं आते हैं, समझ रहे हैं? तो आखिर फिर हम ये, मैं यहाँ उपाय आपको बताऊंगा क्या क्या है उपाय। अभी मैं कह रहा हूं कि उपाय से पैसे नहीं आते, फिर मैं यहाँ कह रहा हूं कि हम उपायों को जानेंगे जिससे पैसा आएगा। तो दोनों में विरोधाभास हुआ ना? नहीं हुआ। क्यों नहीं हुआ? क्योंकि वही है एक चीजें, जैसे मैं मान लो आपको ऐसे मोबाइल दिखाता हूँ कि मोबाइल किस कलर का है, अब आपको तरफ ये ब्लू दिख रहा है, मान लो मेरे तरफ स्क्रीन ब्लैक दिख रहा है, तो है तो दोनों ही ना। आप ब्लैक ब्लू देख रहे हैं, मैं इधर से ब्लैक देख रहा हूँ। नहीं, अब मैं कहूँ कि ये ब्लैक है, आप कहें ब्लू है, तो थोड़ा समय के लिए हो सकता है कि इसको और उलट पलट के चारों तरफ से देख लिया जाए, पता चल जाए कैसा है, किस प्रकार से। तो धन के लिए ये है कुंडली का कॉन्सेप्ट कि धन कितना आएगा इसकी मात्रा कहीं भी स्पेसिफाइड नहीं है, ये फैक्ट है। यानी किसी जातक के जीवन में कितना धन आएगा ये मात्रा कहीं भी मेंशन नहीं है। वो लाख में होगा, करोड़ में होगा, अरब में होगा, किस चीज में होगा, वो कहीं भी मेंशन नहीं किया हुआ है। समझ रहे हैं? कहीं भी इस चीज का मेंशन नहीं है कितना होगा, पहली बात। दूसरी बात, आप, आपका ये सोचना हो कि मुझे सिर्फ इसी से पैसे कमाना है, मतलब मुझे गवर्नमेंट जॉब से ही कमानी है या जॉब से ही कमानी है या मुझे बैंक से ही कमानी है, ऐसा सिर्फ आप लेके पकड़ के बैठ जाएं तो वो बड़ा मुश्किल है। उसमें उपाय काम नहीं करेंगे, मे भी कर भी सकते हैं या ना भी करें, ठीक है। यानी सिर्फ यहीं से करना है, इसमें पॉसिबल नहीं है। लेकिन आपके दिमाग में हो कि मुझे वो सारे पॉसिबल कर्म करने हैं जिससे मुझे पैसा आ जाए, जब इस माइंडसेट के साथ आप तैयार हैं तो पैसा आएगा, आता है। क्यों नहीं आएगा? जब आप हर एक पॉसिबल काम करने, जैसे वहीं जो ऑस्ट्रेलिया वाले हैं, नौकरी जब उनकी नहीं लगी तो मैंने पूछा आप करेंगे क्या अभी, क्या कैसे काम होगा। वैसे वहाँ पे उनको सिटीजनशिप मिल चुकी है तो गवर्नमेंट की तरफ से कुछ अप्लाई करने के बाद पैसे भी मिलते हैं, तो बोले अभी वो मैं नहीं करूँगा सर, मुझे कुकिंग पसंद है, तो मैं सोच रहा हूँ कि ये कुकिंग सैटरडे संडे को करूँ। मैं बोला अच्छा है, कीजिए। और जो अभी एक महीने पहले जो मेरी बात हुई उनसे, तो बता रहे हैं कि सर कमाई मेरी नौकरी के बराबर है। मतलब जो वीकेंड में मैं कुकिंग करता हूँ, यानी महीने में जो आठ दिन मैं कुकिंग करता हूँ, उसमें एक महीने की जो मेरी सैलरी है वो ऑलमोस्ट बराबर है, इवन बेटर है। समझ रहे हैं? यानी पैसे तो आ रहे हैं ना, सिर्फ नौकरी के भरोसे आदमी नहीं बैठा। नौकरी नौकरी में क्या है कि चलो एक हो गया तो ये ठीक है, हर एक आदमी का अलग अलग मेंटलिटी होती है, तो वो फिक्स है कि चलो इतने महीने आएंगे, जो भी बच्चों की पढ़ाई है बाकी चीज़ें हैं तो वो चीज़ें आपका होता रहेगा, या जैसे जो भी आपने प्लान किया होगा ये चीज़ें आपकी अकॉर्डिंगली होती रहेंगी। उस नौकरी के साथ कुकिंग जो पहले नहीं ट्राई किया था अब ट्राई किए हैं, तो वो इसके साथ साथ चल सकती है। ठीक, तो वो कर्म इंपॉर्टेंट फैक्टर है, आपको काम करना पड़ेगा। मेरा ये मानना है, मेरा ये अप्रोच है कि काम आपको करना ही पड़ेगा, फिर remedies एडिशनल फैक्टर है। यदि आपकी कुंडली में है कि इस इस प्रकार से आपको धन हानि हो सकती है, जो कि आपने सेकेंड हाउस और सिक्स हाउस में पढ़ा है कि ये पार्टिकुलर कॉम्बिनेशन होने पे आपको क्या करना है क्या नहीं करना है, तो जो नहीं करना है वो आपके दिमाग में होनी चाहिए। मतलब उसको आपको रोकना ही है। जैसे आपकी कुंडली में है कि आपको शेयर मार्केट नहीं करना, तो वो नहीं करना, आपको इन्वेस्टमेंट नहीं करनी तो फिर नहीं करनी, उधार नहीं देना तो नहीं देना। मतलब कुंडली से जो निकल के आ रहा है कि ये नहीं करना, तो उस पर नहीं जाना है। क्लियर हो गया? अब उसी में से नहीं वाला तो ध्यान में रखना ही है, क्या आप कर सकते हैं, क्या आपके लिए फेवरेबल है, उस दिशा में आपको चलना है। यानी सिंपल समझ लीजिए कि हवा की दिशा में आप साइकिल चलाते हैं तो आपकी अपनी स्पीड और हवा भी आपके लिए सपोर्टिव हो जाती है। हवा को तो आपने कहा नहीं, लेकिन वही हवा के विपरीत दिशा में आप चलाते हैं तो हवा आपके लिए एक बैरियर बन जाती है। तो मेरा अपना मानना है कि ये remedies वही हवा का सपोर्ट सिस्टम है कि आपने कुंडली से हवा का रुख पहचान लिया कि मुझे किधर जाना है, हवा किधर से बह रही है, उसी दिशा में आपने साइकिल चलाना स्टार्ट कर दिया और हवा का सपोर्ट आपको मिलना चालू हो गया। क्लियर है? तो अब मान लेते हैं कि प्रेडिक्टिव सेक्शन के द्वारा, कुंडली के प्रेडिक्शन के द्वारा आपने कुंडली के स्ट्रेंथ को समझ लिया। ठीक, समझने के साथ साथ फिर अभी मैंने दो मिनट पहले आपको बताया कि कोई भी ऐसा योग नहीं है जो ये नहीं बताता कि कितना पैसा कुंडली में आएगा। ठीक है, यानी कहीं ना कहीं अब एक होप है, एक उम्मीद है। जैसे कनक धारा स्त्रोत है, ठीक, कनक धारा स्त्रोत गूगल में भी आप देखेंगे तो मिल जाएगा, पुस्तक भी आती है। ये कनकधारा स्त्रोत शंकराचार्य जी ने इसकी रचना की थी सोने के वर्षा के लिए। कनक मीन्स सोना होता है, कि स्वर्ण की वर्षा हो, यानी काफी अतुलनीय धन लाभ हो। तो उस कनकधारा स्त्रोत को बताया गया है कि यदि किसी को धन की समस्या है तो उसे कनकधारा स्त्रोत का पाठ करना चाहिए। सामान्य विधि यही है कि दूध का खीर बनाइए, माता को भोग लगाइए और उस कनकधारा स्त्रोत का पाठ कीजिए। प्रतिदिन कम से कम ग्यारह बार है। ग्यारह बार नहीं कर सकते तो सात बार, सात बार नहीं कर सकते तो तीन बार। ठीक है, कनकधारा स्त्रोत का पाठ करना है कंटिन्यूअस। अब कोई यहीं से आधा एक बात उठा लेगा या कहीं पढ़ लेगा, कहीं मान लो लिखा हुआ मिले कि धन लाभ के लिए कनकधारा स्त्रोत का पाठ करें, वो आदमी लगा पाठ करने एक दो चार महीने, कहे अरे मुझे कोई लाभ नहीं हुआ। अरे कोई लाभ नहीं हुआ, पहले इसके बेस को तो समझो वो है क्या, किसी भी चीज के क्रक्स को तो समझो। कर्म करेंगे नहीं, सिर्फ कनकधारा स्त्रोत का पढ़ लेने से थोड़ी पैसा आएगा। ये जो remedies हैं ये कर्म को साधने का एक माध्यम है, आपके लिए एक सहायक फैक्टर है। ऐसा नहीं कि वो मंत्र पढ़ के आप सो गए कि पैसा आ जाएगा, ऐसा नहीं है। भाग्य और कर्म दोनों एक दूसरे से जुड़े हुए हैं। किसी के लिए भाग्य ज्यादा रोल निभाता है, किसी के लिए कर्म निभाता है। यानी ऐसा नहीं है कि भाग्य हंड्रेड परसेंट हो जाए या कर्म हंड्रेड हो जाए, कोई हंड्रेड नहीं होता। एक ही सिक्के के दो पहलू हैं। तो ये आप करेंगे तो उसको एक साधने का माध्यम है। मंत्रों की एक शक्ति होती है। जब मंत्र का आप उच्चारण करते हैं तो उस मंत्रों के द्वारा हमारे शरीर में जो सात चक्र होते हैं तो उन चक्रों का एक्टिवेशन होता है। बेसिकली जब मंत्र पढ़ा जाता है, जैसे बैठने का पोस्चर कहा गया ना कि जब बैठिए तो रीढ़ की हड्डी सीधी होनी चाहिए, पूजा करने के लिए भी वही पोजीशन होती है। तो जब उस तरह से आप बैठ के जब मंत्रोच्चार करते हैं तो वही जो चक्र का एक्टिवेशन होता है। एक्टिवेशन तो खैर बाद की बात है, आगे क्लींजिंग होती है। यानी वो उसकी क्लींजिंग से मतलब यही समझ लो कि जो वो सुस्त अवस्था में है, सुप्त है, वो चीजें धीरे धीरे क्लियर होती हैं उस मंत्रों के द्वारा, उसकी निगेटिविटी खत्म होती है। तो ये एक बड़ा फैक्टर होता है, एक अच्छा काम करता है जो आपको धन के लिए मदद करता है। वैसे ही धन के लिए दूसरा होता है श्री सूक्त। श्री सूक्त के जो संस्कृत वाले शब्द हैं वो थोड़े से कठिन है, तो यदि जिनको संस्कृत अच्छे से पढ़ना आती हो या फिर किसी विद्वान के सानिध्य में उसको पढ़ना सीख ले, फिर उसका पाठ करें तो वो ज़्यादा बेहतर है। ठीक, गलत उच्चारण करने से बचना चाहिए। जो उच्चारण नहीं कर सकते हैं वो उसको बजाएं। मोबाइल में आप यूट्यूब में उस मंत्र को चला सकते हैं, सुबह शाम आपके घर में वो बजे। तो ना होने की अपेक्षा कुछ भी होना, किसी भी रूप में होना आपके लिए लाभदायक होगा। क्लियर है? अब यहाँ पे जो मैं उपाय बता रहा हूँ ना, इन उपायों के लिए क्या है कि अब वो लॉजिकलेस हो जाना है। लॉजिकलेस क्यों बता रहा हूं मैं कि अब बिलीफ सिस्टम पे सीधा आ जाइए। भरोसा, भरोसे की जो शक्ति होती है ना, जब मानना है तो किसी को एकदम आप कुछ भी if no but दिमाग में नहीं होना चाहिए। मानना तो कंप्लीट मानना, करना तो कंप्लीट करना, इस हिसाब से अपने कर्म को करते हुए फिर इस चीज पे रखिए और हंड्रेड परसेंट भरोसा। कई लोग तो उपाय बताइए तो ये पूछते हैं कितने दिन तक करना है, अरे अभी चालू नहीं किया और उसी में आ गया कितना दिन, यानी अब तुम दिन काटोगे, या दो दिन हो गया, चार दिन हो गया, पांच दिन हो गए, क्या मतलब है? जब ये मानसिकता रहेगी तो क्या किसी उपाय से लाभ होगा? आप ही बताइए, कभी लाभ नहीं होना। इसी को मैं बताता हूँ, मान लो कुत्ते को बिस्कुट खिलानी है तो कितने दिन तक करें? अब आप समझिए, सोचिए उस मेंटेलिटी से क्या उपाय से लाभ होगा। यानी अब तुम उसको कोरम एक पूरा कर रहे हो कि तीस दिन बताएं तो हम तीस ही दिन करेंगे, इससे कुछ नहीं होना। मैंने अब तक यही समझा है कि जो आप देते हैं वही मल्टीप्लाई होके रिटर्न होता है, वही आपके पास लौटता है। खेत में आप एक बीज डालते हैं तो वही मल्टीप्लाई होके दस आता है। आप एक बीज मत डालो तो कहाँ से आ जाएगा? आएगा कभी? धान की जो एक बीज डालते हैं तो वही एक पौधे के रूप में निकलता है जिसमें दस बारह पंद्रह बीस उसकी बालियां में होते हैं। तो यही है कि आपके कर्म के द्वारा जो जाएगा वही आपके पास रिटर्न होके आएगा। तो वो कभी भी ये दिमाग में मत रखिए कि कितना दिन करना है, वो दिमाग से हटा दीजिए। आपको कंटिन्यूअस करना है लगातार, जब तक आप उससे कनेक्टेड फील कर रहे हैं आप कंटिन्यू कीजिए, उसको छोड़ना नहीं है। ये धन के लिए मैंने आपको दो उपाय बताए। क्या बताए? एक कनकधारा स्त्रोत बताया, दूसरा श्री सूक्त बताया, ठीक है। तीसरा है दुर्गा सप्तशती जो पुस्तक होती है, उस दुर्गा सप्तशती पुस्तक में पीछे की तरफ में सिद्ध कुंजिका स्त्रोत दिया रहता है। सिद्ध कुंजिका स्त्रोत, ठीक।
उस सिद्ध कुंजिका स्त्रोत का पाठ जब आप करेंगे तो वो भी धन लाभ से लेके आपकी जीवन की जो समस्याएं हैं उसको दूर करने के लिए ऐसा कहा गया है कि उसमें भी काफ़ी वो जो श्लोक है सिद्ध कुंजिका स्त्रोत, वो बहुत ही पावरफुल है, शक्तिशाली है। ठीक है, अब वो पावरफुल शक्तिशाली है तो फिर बार बार मैं यही बता रहा हूँ यार, ये चीज़ें नहीं समझनी है कि आपके कर्म खराब हैं, आप पापी हैं, आप लुटेरे हैं, आप लालची हैं और आप सोचे कि हम सुबह में बैठ जाते हैं इससे ख़त्म हो जाएगा। अरे नहीं होगा, वो पहले उस लायक बनना पड़ेगा, चीज़ों को वो त्यागनी पड़ेगी, फिर उससे लाभ मिलेगा। ज़्यादातर लोग उपाय सिर्फ कोरम पूरा करने के लिए करते हैं कि बस इसको कैसे कैसे पढ़ देना है, बताया तो इसको ख़त्म कर दें, पाँच मिनट में इसको ख़त्म कर दें, चार मिनट में ख़त्म कर दें। तो वो जब मानसिकता रहेगी, वो जब सोच रहेगा, तो उससे आपको लाभ नहीं मिलना। कोई भी उपाय करने से पहले आपके दिमाग में आ गया कितना दिन, तो मान के चलिए सिक्सटी परसेंट आपको कोई उसका लाभ नहीं मिलना। आप किसी के घर रहने जाएं और वो कहे कि कितना दिन रहिएगा, कितना देर रुकेंगे, कितने लोगों को अच्छा लगेगा यही बताइए। हम लोग पांच आदमी है ना, किसी के यहाँ आप जाइए, वो आदमी पूछे कितने देर के लिए आए हैं, कितने दिन रुकेंगे, आपको कैसा लगेगा? कोई भी स्त्रोत या मंत्र आप पढ़ रहे हैं, यानी उस शक्ति का आप आवाहन कर रहे हैं, उनकी याचना उनसे कर रहे हैं, अब वो बुला भी रहे हैं, फिर मन में कितना है, कितना दिन, क्या मतलब हुआ इस चीज़ का? कोई मतलब हुआ? कोई मतलब नहीं हुआ। वो सिद्ध कुंजिका स्त्रोत आपको पढ़ना चाहिए, यानी ये भी बहुत ही पावरफुल होता है। ठीक है, एक मिनट उठाइए। तो सिद्ध कुंजिका स्त्रोत भी बहुत ही पावरफुल होता है, उसको भी आप चाहें तो प्रतिदिन पढ़ें। ठीक है, अब किसी के दिमाग में ये भी आ सकती है कि ये तीन चीज़ बताए, तीनों ही हम करने लगे। नहीं, ज़्यादा पूजा पाठ नहीं करना चाहिए। ज़्यादा पूजा पाठ क्यों नहीं करना चाहिए? ज़्यादा आप धार्मिक होते हैं तो वो धर्म त्रिकोण को बल देता है। वन फाइव नाइन हाउसेज की एक्टिविटी, तो आप काम करेंगे एक पाँच नौ वाले और आपके मन में इच्छा है धन का जो दो छः दस का है, शुक्र का है, नहीं तो समस्या होगी। तो इसलिए ये मेरा अपना प्रैक्टिकल ऑब्जर्वेशन है। तो यदि कई लोग ऐसा उनका होता है कि हम दो घंटे पूजा करते हैं प्रतिदिन या तीन घंटे करते हैं, लेकिन हम परेशान हैं, पैसे नहीं आ रहे, इस प्रकार से समस्याएं हैं, तो मैंने उनको कई बार सजेस्ट किया है जो मेरे क्लाइंट होते हैं कि आप इस पूजा का ड्यूरेशन है वो धीरे धीरे कम कीजिए। उसको जो दो घंटे आप करते हैं तो उसको डेढ़ घंटे, एक घंटे, आधे घंटे तक लाइए, ठीक है। और उस फिर आप धीरे धीरे डिफरेंस को समझिए।
कि क्या है कैसा है। यदि आपकी कामना अर्थ की है यानी पैसे की है तो ज़्यादा पूजा पाठ करने से बचना चाहिए, ठीक है। इसका मतलब ये नहीं कि मैं ये कह रहा हूँ कि आप पूजा पाठ मत करो, पूजा पाठ कम कीजिए। घर में बहुत से लोग क्या करते हैं, चारों तरफ देवी देवता भगवान की फोटो लगा देते हैं कि इससे क्या होगा, भगवान प्रसन्न होकर पैसा देंगे। वो एक्टिविटीज गुरु को, गुरु की एक्टिविटी है, गुरु ग्रह का, जुपिटर का। मैंने पहले भी कहा है, गुरु इच्छा सिर्फ आवश्यकता प्राप्ति वाला ही धन देते हैं। गुरु ज्ञान के हैं, गुरु के आशीर्वाद से चीजें फलती हैं, दूसरे को स्वयं के लिए नहीं है। तो गुरु के ज्ञान का प्रयोग कीजिए, बाकी वो गुरु का एक्टिवेशन यहाँ के लिए नहीं है कि आप घर में चारों तरफ भक्तिमय माहौल ही कर दें, सिर्फ पूजा हवन जप तप ये सारे होते रहे। मंदिर बनाया गया उस काम के लिए, लोग मंदिर जाने से बचने के लिए घरे में वो सारे काम कर लेते हैं, मंदिर में नहीं जाते। नहीं, वो सारी चीजें मंदिर के लिए, आप मंदिर जाइए वो ज़्यादा बेटर है। लाल किताब में बहुत सी जगह पे अलग-अलग remedies के लिए बताई गई है, जिसमें घर से ही नंगे पैर यानी चप्पल जूता कुछ भी नहीं पहनना है, घर से ऐसे ही निकलिए, मंदिर जाइए और फिर दर्शन करके भगवान का आ जाइए। ये भी उपाय कोई भी आदमी कर सकता है, इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं है। ऐसा नहीं कि मतलब मैंने अब लाल किताब की नाम रखी फिर आपके दिमाग में आए किस ग्रह के लिए कैसा, वो अभी भूल जाइए। सिंपल यही है, यदि किसी के लिए संभव है वो कर सकता है तो घर से ही वो निकले, जूता और चप्पल नहीं पहनना है, ऐसे ही उसको मंदिर जाना है, भगवान का दर्शन करना है, जो भी वहाँ आपको पूजा पाठ जो करना है वो कीजिए और फिर घर आइए। समझ रहे हैं? तो ये चीज़ें काफ़ी इफेक्टिव होती हैं, काफ़ी प्रभावपूर्ण होती हैं। अब ये तीन जो चीज़ मैंने आपको बताई, कनकधारा स्त्रोत बताया, श्री सूक्त बताया और सिद्ध कंजिका स्त्रोत बताया। अब एक बात आती है कि मान लो महेश जी की कुंडली में शुक्र ग्रह सेकंड कस्पल सबलॉर्ड होके पाँच नौ का रिजल्ट दे रहा है, पाँच आठ का रिजल्ट दे रहा है, पाँच आठ नौ बारह का रिजल्ट दे रहा है, तो क्या इसके करने से पैसे आएंगे? नहीं, सिंपल सी बात है, दिमाग में प्रश्न आएगा। तो जो महेश जी की कुंडली में सेकंड कस्पल सबलॉर्ड पाँच आठ का या पाँच आठ नौ बारह का या पाँच नौ बारह का रिजल्ट दे रहा है, तो उसका इफेक्ट तो मिलेगा, धन की हानि, धन का नुकसान वो तो होगा। लेकिन यदि अब महेश जी को ये समझ आई है कि मुझे कोई इन्वेस्टमेंट नहीं करना है, किसी को पैसे उधार नहीं देने हैं, नहीं तो नहीं देने हैं, तो ये जो मंत्र का उच्चारण जब करेंगे, प्रतिदिन पढ़ रहे हैं, स्त्रोत का पाठ कर रहे हैं, तो जैसे जैसे पाठ करते जाएंगे तो उस मंत्रों की जो पॉजिटिविटी होती है, जो सकारात्मक ऊर्जा होती है, उसका तो प्रभाव आपके सोचने पे, आपके माइंडसेट पे, आपकी डिसीजन लेने की क्षमता पर पड़ेगा कि नहीं पड़ेगा?
अब वो क्या होगा कि जो भी कहीं आपके मन में कभी लालच वश ऐसी का, किसी कारण से आपके दिमाग में आ गया कि नहीं अरे चलो एक बार फिर से हम ट्राई करके देखते हैं, एक बार फिर से इस काम में लगाते हैं, तो वो काफ़ी संभव है कि वो आपको चेतना, वो बौद्धिक समझ आपको आ जाए कि नहीं मुझे ऐसा नहीं करना चाहिए, मुझे पैसे बचाना चाहिए। तो वो बच गया, वो चीज़ें आपके समझ में आ गई, उसका ये लाभ हुआ, एक पॉजिटिविटी क्रिएट हुई। आप कहीं भी मंत्र को पढ़ेंगे, जो लोग पेंडुलम यूज़ करते होंगे, पेंडुलम एनर्जी को चेक करने का एक माध्यम होता है, जहाँ भी मंत्र उच्चार हो रहा होगा ना, आगे जैसे मान लो कुछ नहीं है, कहीं भी मंदिर में जैसे मान लो आप चले गए, मंदिर में आरती नहीं हो रही है, उसके पहले आप चेक कर लीजिए, और जैसे आरती होना चालू हो जाए और उस समय आप चेक कर लीजिए, आप वहाँ की ऊर्जा के स्तर में जमीन और आसमान का अंतर पाएंगे। यानी वो पॉजिटिविटी क्रिएट कर देती है, वहाँ की ऑरा एनर्जी को बढ़ा देता है। वैसे ही कहीं भी, जैसे वहाँ मंदिर में जो प्रतिदिन पूजा वगैरह होती है या कोई अनुष्ठान जब चल रहा है, तो उसके पहले का आप चेक कर लो और बाद का चेक कर लो, आपको वो अंतर मिलेगा। तो वो अंतर किस कारण है? पॉजिटिविटी के कारण। तो वहीं जो आप मंत्र जप करते रहेंगे ना, तो वो पॉजिटिविटी आएगी, पॉजिटिव माइंडसेट आता है। तो जब माइंडसेट पॉजिटिव होगी तो आपके डिसीजन भी पॉजिटिव होंगे, इसकी काफी हद तक पॉसिबिलिटी है। जब आपकी डिसीजन सही होंगी तो डेफिनेट सी बात है ना कि चीजें सही होनी है। समझ पा रहे हैं इस बात को या नहीं? बोलिए। महेश जी, मोहन जी, अरुण जी, कोई क्वेश्चन है?
सर एक कनक धारा के बाद दूसरा क्या था सर?
श्री सूक्त, श्री सूक्त, श्री सूक्त।
श्री सूक्त। नहीं सर, मैंने करके देखा है श्री सूक्त का पाठ, काफी मतलब खुद के लिए नहीं किया था, जैसे दूसरों के लिए।
हम्म
जैसे एक क्लाइंट थे उनके यहाँ पे जब था इक्कीस दिन का पूरा वो पाठ कराना था, तो श्री सूक्त और गोपाल सहस्त्र नाम ये दोनों करते थे।
हम्म हम्म
एक पंडित जी थे तो उन्होंने मुझे बोला था करने के लिए कि आप जाके वहाँ कराओ, तो उनको काफी अच्छा रिजल्ट मिला उसका।
हम्म।
और ये काफी 2010 की बात है सर। तो अभी जब आपने बताया तो वो क्लिक किया मेरे दिमाग में कि सही है।
वही मैं आपको बता रहा हूं ना कि चीजों को समझिए क्या है। मैंने एक स्कूल खोली थी 2012 में, वो स्कूल 16-17 तक चली, घाटे में उसको बंद कर देना पड़ा, ठीक है। मैं 2013 के एंड में एक पंडित जी से मिला था, वो ज्योतिषी भी थे।
मैंने उनको बताई मेरा स्कूल है, नहीं चल रहा है, कोई उपाय है, कुछ बताइए। पंडित जी ने कुंडली देखी, लेकिन वो ये नहीं देखे कि ये सही है काम है या नहीं। उन्होंने ये बताया विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ वहां करवा दीजिए, ठीक है। पांच पंडित जी आए, तीन या चार दिन पूजा चली थी, पूजा हुआ, कोई लाभ नहीं हुआ, ठीक है। उस समय के हिसाब से, उस माइंडसेट के हिसाब से नहीं लगा रहे सब बेकार है, कोई फायदा नहीं है। नहीं, वहीं जहाँ मेरी स्कूल थी उसी जगह पे, उसी कंपाउंड में मैंने वो करवाया था, वहाँ मैं रहा था और वो पूजा हुई, लेकिन फायदा नहीं हुआ। अब फायदा नहीं हुआ वहाँ पे क्या है, मैं किस पर्पज से करा रहा हूँ? स्कूल के चलने के लिए। नहीं तो स्कूल के नहीं चलने का रीजन यही है कि मैंने आपको बताई, मेरा सेकंड कस्पल सब लॉर्ड पाँच आठ का रिजल्ट है। सर्विस के बाद पैसा लेने वाला जो भी काम होगा वो पैसा मेरा आएगा नहीं। स्कूल में भी समस्या वही थी, फी बाद में कलेक्ट होता था, मंथ एंड में पैसे आने नहीं। तो जब वो काम मेरे लिए सूटेबल ही नहीं है, जब यही चीज़ नहीं समझ में, यानी बीमारी जब आपको पकड़ में नहीं आई, पेशेंट को ब्लड प्रेशर की समस्या है, आप शुगर की कितनी भी अच्छी दवा दोगे तो सही होगा? इसका मतलब ये थोड़ी है कि वो शुगर की दवा खराब है, वो तो वहां दिखेगा ना जब शुगर का मरीज मिले, वहां ना पता चलेगा कि ये दवा कैसी है। यहाँ तो बीमारी और दवा में कोई सामंजस्य ही नहीं है, तो होगा क्या? तो इसलिए मैं ये मानता हूं, मेरा ये मानना है कि आपको पहले समझ में आना चाहिए कि ये क्या है। जैसे उस दिन मैंने ऑस्ट्रेलिया वाले क्लाइंट की और कुंडली जो आपसे डिस्कस की थी, एक ही दशा में धन हानि धन लाभ, जो केपी और बीएनएन हमने जो कॉन्सेप्ट है आपको बताया था। फिर फाइनल मैंने जब उनको remedies भेजी कि क्या क्या आपको नहीं करना है, उनको जो मैंने उपाय भेजा है ना चौदह या पंद्रह पॉइंट, उसमें दस पॉइंट तो यही है कि आपको क्या नहीं करना है, वही सारे मेंशन। अब जब मेरी उनसे बात हुई, जब मैं उनको बता रहा था, तो फिर वही पूछे कि सर प्रॉब्लम तो नहीं है। मैंने कहा प्रॉब्लम तो नहीं है मतलब आप आज इन्वेस्ट करोगे आज से प्रॉब्लम चालू हो जाएगी। इन्वेस्टमेंट वाला काम आप बंद कर दो, जो आपकी सर्विस प्रोवाइडिंग काम है वो चालू कर लो, ऐसे सही है, कोई समस्या की बात नहीं है। समस्या तो वही है ना कि क्या नहीं करना है उस चीज को आप करते जा रहे हो। तो क्या नहीं करना है उसको ध्यान में रखिए, क्या करना है उसको ध्यान में रखिए, और अब जो ये चीजें हैं, जो remedies हैं, उसको आप फॉलो करेंगे तो आप देखिए आपको क्या बेनिफिट होता है। क्लियर है?
ऐसे ही बहुत से मंत्र हैं जो आपको दुर्गा सप्तशती में भी मिल जाएगा, जिसमें अलग अलग चीज़ों के लिए मंत्र दिया हुआ है, जैसे दुख के नाश के लिए, संतान प्राप्ति के लिए, धन लाभ के लिए। नहीं तो ये जो भी मंत्र है वो जिस आपकी इच्छा है, जो समस्या है, उस समस्या के लिए आप उस मंत्र का जाप कर सकते हैं। जैसे एक मंत्र है ना, सर्वाबाधा विनिर्मुक्तो धन्य धान्य सुतान्विता मनुष्य मत प्रसादेन भविष्यति न संशय। धन के लिए मंत्र है, दुर्गा सप्तशती में दिया हुआ है। दशहरा में, नवरात्र में संपुट पाठ किया जाता है। संपुट पाठ का मतलब ये होता है कि जो दुर्गा सप्तशती में जो भी एक आप उसका पढ़ते हैं, कवच है, कीलक है, बाकी अलग जो अध्याय है उसका पढ़ना है, तो उसमें हर एक श्लोक के पहले इसको पढ़ना है, यानी दो लाइन का यह मंत्र पढ़ना है, फिर वो दो लाइन का वो उस दुर्गा सप्तशती की जो पाठ है वो मंत्र पढ़नी है, फिर ये दो लाइन ये मंत्र होगा। यानी उस दुर्गा सप्तशती का जो पाठ करना है उसके प्रत्येक श्लोक के पहले और बाद में ये आपके मंत्र को लगाना होता है। इसको संपुट पाठ बोलते हैं। इसको बहुत से लोग ब्राह्मणों के द्वारा ये करवाते हैं नवरात्र में, अपनी पार्टिकुलर जो भी उनकी इच्छा होती है उस इच्छा के लिए, ठीक है। वो स्वयं भी आपको संस्कृत पढ़ने आता है तो आप कर सकते हैं। मेरा अपना मानना है कि भाव ज़्यादा महत्वपूर्ण है, नहीं भाव ज़्यादा महत्वपूर्ण है। एक बार मेरी एक आदमी से डिस्कशन हुई, उनका ये था कि जैसे आप पढ़ते हैं गलत हो जाता है या आप नहीं, कोई भी मंत्र है या पूजा है या पद्धति है कुछ भी तो आप पढ़ रहे हैं सही नहीं हो रहा है, ये गलत है तो उसका दोष लगता है, ठीक है। तो मैंने जो भी बात है, अभी भी मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि मैं अपनी इस स्टैंड पे सही हूँ, मेरी जो समझ है वो मैंने प्रकट की। अब मैंने कहा कोई आदमी अनपढ़ है, वो नहीं पढ़ सकता संस्कृत, नहीं अनपढ़ है तो कुछ भी नहीं पढ़ सकता, तो क्या उस चीज में उस उसके जो भी आराध्य हैं, देवता हैं, देवी हैं, उसके और उस भगवान के बीच में क्या ये मंत्र, ये जो संस्कृत है, ये बाधा बनेगी?
नहीं।
यानी यदि ये नहीं हो तो क्या वो उनके बीच कनेक्शन एस्टेब्लिश नहीं होगी? डिपेंड ये करता है कि आपकी भाव, आपकी श्रद्धा का स्तर किस लेवल का है, आप कैसे कनेक्ट हो रहे हैं। समझ में आ रही है बात? यानी जब उस स्तर तक आपका कनेक्टिविटी बन जाती है, आप वहां तक जब सोच लेते हैं, तो फिर कोई मतलब ही नहीं है, कुछ भी सोचने का ही नहीं है।
मतलब अब वो भी जो मैंने आपको बात बता दी कि अब ये भी मंत्र छोड़िए, जो मंत्र है, श्लोक है, स्त्रोत है, ये भी छोड़िए, आपका जो भी एक अटूट श्रद्धा और भक्ति है, जब उस स्तर तक आप पहुंच जाते हैं तो वहां ये भी कुछ नहीं है, कोई मतलब नहीं है, कोई इसकी आवश्यकता नहीं है। नहीं, माता सबूरी ने जो बेर खिलाए थे भगवान राम को, जूठे बेर थे। नहीं, जैसे हम घर में पूजा पाठ करते हैं, जो प्रसाद चढ़ाते हैं, काफी शुद्धता रखी जाती है, भगवान को अर्पित करना है, अर्पण करना है। लेकिन वहां श्रद्धा का स्तर देखिए, भगवान को देना है तो वहां श्रद्धा का स्तर ये था कि कहीं प्रभु को खट्टे बेर ना मिल जाए, तो खट्टे ना मिल जाए तो पता कैसे चले, इसके लिए वो पहले स्वयं चख के फिर खिला रही थी। यानी आपका जो इंटेंशन है वो गलत नहीं होना चाहिए। समझ में आ रही है बात? आपका विचार यदि सही है, आपके इरादे यदि सही हैं, उस स्तर तक जुड़े हुए हैं, तो बाकी ये सारी चीजें गौण हो जाती हैं, कोई मतलब नहीं बनता है। यानी अपनी कर्म की शुद्धि ज्यादा महत्वपूर्ण है किसी भी काम के लिए। एक आदमी मुझसे मिले 15-20 दिन पहले की बात है, कॉमन आदमी के लिए कंसल्टेशन के लिए नहीं थे, ऐसे ही मार्केट में मिले। वो आ रहे हैं, बता बहुत मैं परेशान हूँ, कोई उपाय बताइए। बोला क्या मैं उपाय बताऊँ, तो पैसे नहीं आ रहे हैं, काफ़ी जगह से मामला फंसा हुआ है, ज़मीन नहीं बिक रहा है। अब वहीं अपना दो चार उपाय वो बताने लगे कि मैं ये पूजा पाठ करता हूँ, ये कराता हूँ, उसमें बता रहे हैं प्रतिदिन मैं चींटियों को आटे की गोली खिलाता हूँ, मेरे घर के सामने पोखरा है और उसी में मैं खिलाता हूँ। पोखरा तालाब समझ रहे हैं ना, जिसमें मछलियों को लोग पालते भी हैं। प्रतिदिन 100 ग्राम आटे की गोली मैं उसमें डालता हूँ। तो ऐसे ही मैं उनको जानता भी नहीं था कि क्या बैकग्राउंड है कैसे, मैंने ऐसे ही बोल दिया कि प्रतिदिन 100 ग्राम यानी 10 दिन में आप 1 किलो आटा डालते होंगे और 11वें दिन 2 किलो मछली निकाल के खा जाते होंगे उस पोखरा से। मुझे पता भी नहीं था कि मतलब ये शाकाहारी हैं या मांसाहारी हैं क्या है। मैंने ऐसे ही कह दिया कि 10 दिन में आप 1 किलो आटा नहीं खिलाएंगे और 11वें दिन 2 किलो मछली निकाल के खा जाएंगे। अब आप बताइए इससे क्या होगा? तब कह रहे हाँ ये तो बात सही है, मेरे भी दिमाग में बात आई थी कि बताइए उस मछली को हम खिला रहे हैं और फिर हम उसको निकाल के खा जाते हैं। <laughs> बात समझ रहे हैं? तब कह रहे हैं कि इसका एक उपाय हो सकता है कि उस मछली को हम बेच दें, दूसरी जगह से मछली खरीद के खाएं। मैंने कहा मेरी उतनी समझ नहीं है।
अरे बाप।
समझ रहे बात? मैंने कहा मेरा उतना समझ नहीं है कि मैं आपको इस बारे में गाइड करूं। मैंने ये कहा कि आपने, आपको जिन्होंने बताया है कि मछली को आटे की गोली खिलाइए, उन्हीं से आप इस के बारे में समझ सकते हैं। क्या हम बताते हैं, आप ही बताइए, क्या बोले? <laughs> नहीं। तो कई बार जैसे बार बार मैं कहता हूं आप क्या करते हैं उससे ज्यादा जरूरी है कि आपको क्या नहीं करना है। आप पूजा पाठ नहीं करते हैं कोई समस्या की बात नहीं है, लेकिन आपका आस्थावान होना, ईश्वर में भक्ति होना, वो ज्यादा महत्वपूर्ण है, ज्यादा मायने रखता है। लोगों के लिए सेवा भाव वो ज्यादा महत्वपूर्ण है, इसकी बजाय कि मैंने लोगों के ये भी देखा है कि वो दो घंटे पूजा करते हैं और उठ के फिर रिश्वत के पैसे के लिए बेचैन होते हैं कि भाई इतना पैसा मुझे चाहिए, इस प्रकार से चोरी कर लेनी है। मुझे तो नहीं लगता कि उसका कोई आपको बेनिफिट मिलना है। समझ रहे हैं? चौदह पंद्रह की बात में एक जगह रहता था अकेले, बैचलर रूम, सिंगल रूम था, उसी में कर्मचारी जो होते हैं ना जमीन के, वो कर्मचारी एक रहते थे महोदय, बड़े धार्मिक प्रवृत्ति के थे। किस प्रकार से, मतलब वो पूजा प्रतिदिन करते थे, समझ रहे हैं। और लोग जमीन के रसीद जो कटवाने आते थे, अब तो खैर ऑनलाइन हो गया तो उसमें कमाई उनकी खत्म हो गई। तो जब लोग रसीद कटवाने आते थे तो वो पूजा पर बैठे हुए हैं तो कोई उनको टोकेगा नहीं, मतलब वो डेढ़ घंटे दो घंटे करते थे। और उठने के बाद उनका कलेक्शन चालू होता था, दस रुपये के रसीद का चार सौ, पाँच सौ और एक हजार रुपया। उसी में कोई पूछ देता था कि ये रसीद कितना के कितना का रसीद बार हुआ, देता नहीं एक और कोनो रेट ना वाला तारा के दे देता नहीं, ये ढेर हुआ। <laughs> समझ रहे हैं? मतलब दस रुपए के रसीद का किसी ने पूछ दिया है तो वो दे दे रहे हैं, यानी वो एहसान कर रहे हैं। मेरे हिसाब से क्या है कि भगवान मुझे वैसा धार्मिक कभी नहीं बनाए। गलत बात है। डिपेंड ये करता है कि हर एक आदमी किस चीज को किस प्रकार से ले रहा है, कैसे उसकी समझ है। मेरा अपना मानना है कि विचार की शुद्धता ज्यादा महत्वपूर्ण है बाकी किसी चीज की। यदि वो सही है तो बाकी आप कोई भी उपाय करें वो अच्छा है, कोई इसमें समस्या की बात नहीं। यहाँ तक क्लियर है या कुछ और पूछना है तो हम आगे बढ़ें।
सर ये जैसे जो उप, उपाय बताया आपने, ये जनरली सबके लिए जैसे है ना, फिलहाल अभी कोई कुंडली से रिलेटेड नहीं है कुछ?
ये कुंडली से रिलेटेड नहीं है से मतलब नहीं है। कुंडली से जैसे कोई भी आदमी धन के लिए है ना, जैसे आपने देखा किसी भी आदमी की चार्ट में कि कुछ भी ऐसी समस्या है, धन के योग हैं, नहीं है, इरेस्पेक्टिव ऑफ जो भी हाउस है, यदि वो कर सकता है, करता है, तो मेरा अपना मानना है कि यदि आपके विचार सही हैं तो इससे काफ़ी लाभ मिलते हैं, लाभ मिला है, समझ रहे हैं, इससे लाभ मिलता है और लाभ मिला है। इस उपायों का कहीं भी मोटिव ये नहीं है कि मनोज जी के पास से पैसा मेरे पास आ जाए, मैं कहीं जाऊं रास्ते में किसी का पैसा गिरा रहे मैं उठा लूं, नहीं। या किसी का ये सोच होता है कि उसका पैसा मेरे पास आ जाए, कहीं से मुझे लॉटरी लग जाए, ये सब चीज़ दिमाग में नहीं होनी चाहिए। आप जो कर्म कर रहे हैं उसमें आपकी इच्छा है कि जैसे भी ईश्वर तो है, ईश्वरीय शक्ति है मानने के लिए, जो नहीं मान रहे उसकी अपनी बात है, वो, वो समझे। मेरा अपना भरोसा, पूर्ण भरोसा और विश्वास है कि भगवान है, जिस रूप में आप जैसे उनको याद करते हैं वो आपकी मदद करेंगे, सिंपल सी बात है। हर एक आदमी के लिए अपना अपना मानना होता है। तो मेरा उस मानने, उस भरोसा के साथ एक ऐड सिस्टम ये है कि जो ये मंत्र होते हैं, तो मैं जो भी कभी करता हूँ या मैंने ब्राह्मण के द्वारा करवाई है, तो मेरा सिंपल सा जो विचार होता है, जो इच्छा होती है प्रभु से, वही होता है कि आप मुझे सही बुद्धि इस मायने में दें कि जो मेरी अपनी नॉलेज है, समझ है, जो मैं जानता हूँ, इसका मैं सही तरीके से अपने क्लाइंट के लिए सर्व करूँ, जिससे उनको रिजल्ट मिले और मेरा इस फील्ड में नाम हो, जिससे पैसे आए, ज़्यादा लोगों से कनेक्टिविटी बढ़े या नहीं आए, सिंपल सी बात है। यानी मान लो मैंने एक काम किया, उस आदमी को रिजल्ट मिला, फिर वो दूसरे तीसरे को रेफर करेगा, जब मेरा काम बढ़ेगा डेफिनेट सी बात है पैसा बढ़ेगा। यानी कहीं मेरा ये विचार नहीं होता किसी भी प्रकार से कि मैं बैठे रहूं, कहीं से पैसा किसी का आ जाए, वो दूसरे के फोन पे मैं भेजना चाह रहा, एक नंबर अलग हो गया मेरे में आ जाए, मैं उस पैसे को रख लूँ, <laughs> ये इंटेंशन नहीं होती है। या कहीं से दूसरी जगह से आ जाए, किसी भी प्रकार से आ जाए, ऐसा नहीं। यानी जो मेरे कर्म है उसी कर्म के माध्यम से अच्छे तरीके से वो आए, ये मेरी विचार, मेरी इंटेंशन होती है। तो वो ही आप करते हैं, इसमें कोई भी समस्या नहीं है। लेकिन फिर मैंने बताया, करने के पहले आपके दिमाग में आ गया कि कितना दिन, तो फिर मुझे नहीं लगता है कि आपको लाभ मिलेगा, क्योंकि फिर आपके पास पैसा आएगा तो ये आप थोड़ी सोचते हैं कि कितने दिन के लिए है। दिमाग में तो यह है कि पैसा आपको लाइफ टाइम के आपने बेटा पोता पर पोता के लिए चाहिए, करने वाला काम आप दो चार दस दिन करेंगे नहीं, तो ये चीज नहीं होनी चाहिए।
हम्म,
क्लियर है? दूसरी एक चीज मैं आपको बताता हूँ। एक पंडित जी हमारे घर आए थे, पंडित जी नहीं थे बेसिकली, मतलब उनका ऐसा पेशा नहीं था, लेकिन धार्मिक प्रवृत्ति के व्यक्ति हैं काफ़ी। तो उन्होंने बताया कि जैसे सुबह में जब घर की कोई भी पहला सदस्य जाएगी, खासकर महिला, तो उनको क्या करना है कि अपने दरवाजे पर एक पीतल या तांबे के लोटे में जल भर के रखना है और बिना कोई काम किए सिंपल उठने के बाद पहला काम यही करना है कि उस लोटे के जल को लेके और अपने मेन गेट पर गिरा देना है, मेन गेट पे गिरा देना है। अब यहाँ से देखिए एक चीज मैं आपको बताता हूँ, जब आप किसी के पास जाइए या कोई आपके यहाँ आया, कुछ बताया, तो जो भी आपका ज्ञान है, ज्योतिष है, आप जो जानते हैं, उस ज्ञान को साइड में रखिए। नहीं, साइड में इसलिए रखिए क्योंकि यदि आप किसी के पास गए हैं, या तो आपके पास ज्ञान, आप खुद ही कैपेबल है, तो आपको किसी के पास क्यों जाना, पहली बात मत जाइए, काम खत्म कीजिए। दूसरा, यदि जा रहे हैं इसका मतलब तब उस पर पूर्ण भरोसा कीजिए। दूसरी बात, जो हर एक आदमी कोई भी उपाय जो आदमी बताता है ना किसी को, तो बताने के साथ मैंने पहले भी बताया था कि उसका अपना पूर्व पुण्य पंचम भाव गुरु और केतु की भी शक्ति होती है। यानी हर एक आपका बताया हुआ उपाय आपके उस भावों की शक्ति में कमी करता है एक तरह से, यानी फिर से उसको आपको अच्छे कर्मों के द्वारा उसको स्ट्रांग करना पड़ेगा। तो जब वो आदमी बता रहा है तो उसको एकदम कंप्लीट भरोसे के साथ उस चीज़ को कीजिए, भरोसा नहीं है तो मत कीजिए, ठीक। तो अब उन्होंने जो बताई वो ये बताया, उनका क्या कॉन्सेप्ट था, क्या लॉजिक था जो उन्होंने बताई थी, मुझे भी बात अच्छा लगा, मैं वो आपको बता रहा हूँ। उनका ये था कि जैसे आप जो भी काम करते हैं, हर एक आदमी सुबह जगने के बाद से उसका काम स्टार्ट होता है, नौकरी है, बिजनेस है, व्यापार है, और सबके केंद्र बिंदु में पैसा है यानी लक्ष्मी है, सिंपल। तो रात में जो आपका दरवाजा बंद है तो आप जो जल की बात हो रही है मेन गेट पर गिराने का, यानी एक तरह से ये है कि उस मेन गेट को धोने का, साफ करने का, यानी माता के स्वागत के लिए, समझ रहे हैं। तो उनका उन्होंने ये बताया कि रात में आपको पीतल या तांबे के लोटे में जल भर के रख देना है। सुबह जगने के बाद घर की जो भी महिला सदस्य हैं तो उनका सबसे पहला काम यही होना चाहिए, जगने के बाद झाड़ू वगैरह भी नहीं लगाना है घर में, सीधा जगे वो लोटे का जल लें और उसको ले जाके मेन गेट पर गिरा दें, ठीक है। अब मान लीजिए कि जो आदमी फ्लैट में रहता है, गिराने वाला तो किन के लिए हो जाएगा, जिन जिनका मान लो अपना घर है, रोड से ऊपर होता है घर, सीढ़ी होती है बेसिकली आपके घर में आने के लिए, तो आप वो जल लेंगे उस गेट पर गिरा देंगे, यानी सीढ़ी आपका धुल जाएगा जितना धुल जाए, ठीक है, तो वो तो हो जाएगा। लेकिन जिनका फ्लैट है तो एक फ्लोर पे दो तीन चार फ्लैट होते हैं आमने सामने, वो पानी आप गिराओगे तो अगल बगल के लोगों में भी चला जाएगा, नहीं सिंपल समस्या हो जाएगी। तो उस वो लोग क्या करें, लोटे में जल भरिए, ठीक, कोई इस दिक्कत की बात नहीं है, गेट खोलिए और उस जल को थोड़ा सा छिड़क दीजिए, अपने गेट के, आपके गेट के सामने। और फिर जब झाड़ू वाड़ू लगाएंगे, जब पोछा लगाएंगे, तो उस वाले जल से अपने सामने पोछा लगा दीजिए। क्लियर? यानी सुबह जगने के बाद जो लोग फ्लैट में रहते हैं वो उस भरे हुए जल को छिड़क दीजिए अपने गेट के सामने। यानी वहां विचार यही है कि आप उस जगह को देखिए समय परिस्थिति के अनुसार एडजस्ट होना पड़ेगा ना आपको, क्योंकि वो जल आप गिराएंगे तो एक फ्लोर पे दो या तीन फ्लैट है, तो बाकी इधर उधर भी जाएगा तो बाकियों को भी समस्या होगी, सिंपल। तो फिर अब पता चले एक उपाय आप कर रहे हैं, दूसरे से झगड़ा हो जा रहा है, क्या फायदा नहीं। तो ये चीज यानी इंटेंशन और विचार वही है आपका कि बस आप जैसे घर के लिए वो आप कर रहे थे वैसे ही आप फ्लैट में कर रहे हैं, तो थोड़ा सा जल लेके छिड़क दीजिए। क्लियर? तो ये चीज भी आप चाहें तो ट्राई करा सकते हैं, स्वयं के घर के लिए भी कर सकते हैं, कोई समस्या की बात नहीं। दूसरा एक उपाय जो है वो मैं बता रहा हूँ, वो क्या है, नॉर्मली घर में जब खाना बनता है, रात में खाने के बाद लोग क्या करते हैं, रसोई में खाना एक प्लेट में जो भी खाना बना होता है उसका थोड़ा सा हिस्सा रख देते हैं, ठीक है। वो थोड़ा सा हिस्सा जो रख दिया जाता है वो इसलिए कि जो भी घर में एक बिलीफ, एक मान्यता है कि रात में घर में जो भी भगवान आए, गण लोग आए, नहीं देवता आए, सूर असुर जो भी आए, जो कुछ भी, तो उसको घर में एक उसका हिस्सा, एक प्रसाद रखा हुआ मिले, ठीक है। तो वो घर में जो कुछ भी थोड़ा भी रोटी चावल दाल जो बना हुआ है वो एक प्लेट में रख के फिर एक गिलास पानी जल रख के उसको ढक दिया जाता है, ठीक है। ये परंपरा बहुत पुरानी चली आ रही है, इसको करना भी चाहिए, वो करें। और साथ साथ जो आपका जल का स्थान है, जैसे गांव में पहले चापाकल एक अलग जगह होता था ना, पानी का स्थान तो वही हुआ ना चापाकल जहाँ पे है, या जैसे कुआं है तो वो है, तो उस जगह पे जैसे जो भी बाल्टी है या बर्तन है, तो एक रात के समय में भरा हुआ बाल्टी वहां पे होना चाहिए पानी का, ठीक है। तो आज के शहर के या गांव के जो भी घर का कॉन्सेप्ट है उस हिसाब से अब नॉर्मली लोगों के यहाँ तो चापाकल है नहीं, मोटर लग जा रहा है डायरेक्ट, उसके बाद नल हो जा रहा है, ठीक है। चापाकल का भी लोगों का कहीं कहीं इस तरह से अरेंजमेंट हो जा रहा है कि लोग वहाँ जाते भी नहीं है। तो सिंपल सा इसमें आज के समय में आप क्या करेंगे कि जहाँ भी आपका बाथरूम है ना, उस बाथरूम में नल आप क्या करें, जहाँ नल है एक बाल्टी रखें और उस बाल्टी में पानी भरा हुआ होना चाहिए, भर के, यानी जो वरुण देवता है उस वरुण देवता के लिए उपाय किया जाता है। वरुण देवता धन समृद्धि के देने वाले माने जाते हैं। यानी भारत जैसे पूजा वगैरह किया जाता है ना, तो कलश भर के रखा जाता है पूजा में, जलपात्र, मिट्टी का जो जलपात्र होता है कलश, वो जल भर के रखते हैं। तो वही जलपात्र, वही ये कॉन्सेप्ट है कि आप घर में आगे इसलिए कहा जाता है, आपने सुना भी होगा कहीं गांव में या घर में जो भी बड़े बुजुर्ग हैं वो ये बताते हैं कहीं भी जो पानी का बर्तन है जो चापाकल या नल के पास है, तो उनका ये कहना होता है कि या तो भर के रखो या नहीं तो खाली है तो उसको उलट के रखो, नहीं मतलब खाली बाल्टी नहीं होना चाहिए। तो यही रीज़न है कि जो आपके पास है या तो उनको भर के रखिए नहीं तो उनको उलट दीजिए, लेकिन एक ऐसा बाल्टी या बर्तन होना चाहिए जिसमें हमेशा जल भरा रहे। क्लियर है? तो ये जो भी उपाय है, ये मैंने आपको क्या बताया, ये पूरी तरह से आपके बिलीफ सिस्टम पे, आपकी श्रद्धा पे आधारित है और आपके कर्मों के साथ साथ चलने वाले उपाय। ऐसा नहीं है कि कोई आदमी ये सोचे कि हम एक बड़ा सा बीस लीटर का बाल्टी ले लेते हैं, उसमें पानी भर के रख देंगे और कल से पैसे की बरसात चालू हो जाएगी, ऐसा नहीं होगा। बात समझ रहे हैं? ऐसी चीज़ें नहीं होती। ये जो चीज़ें आपकी चल रही हैं उसके साथ साथ आप इसको डेली रूटीन में शामिल कर लेते हैं तो डेफिनेटली आपको रिजल्ट मिलना है, श्योर है, वो चीज़ें मिलेंगी। इसको करने में, कहीं भी करने में कोई भी समस्या तो है नहीं, ऐसा तो है नहीं कि इसको आप करेंगे तो कोई प्रॉब्लम हो जाएगी, या इसको करने के लिए कुछ आपको एक्स्ट्रा एफर्ट की आवश्यकता है, कुछ भी एक्स्ट्रा एफर्ट की आवश्यकता नहीं है। आप इसको सामान्य उपायों की तरह ही कर सकते हैं, डेली रूटीन में आजमा सकते हैं। क्लियर है? तो आज इस उपायों की सीरीज में इतना ही रखेंगे। मैंने सोचा कि पहले इतना बीस क्लास हुआ आपको बता दें, फिर आगे जब हम उपाय चालू करेंगे, इसलिए मैंने बताया कि इस बीच में आपका कुछ एक्सपीरियंस आप लोगों का हो जाए, क्योंकि सात हाउस आप आठ हाउस पढ़ चुके हैं। अभी इस बीच में चाहे अपने पर आप ट्राई करें या किसी अपने नियर एंड डियर की कुंडली देखते हैं उस पर ट्राई करें, उसको बताते हैं। महीने एक डेढ़ दो महीना में तो कुछ ना कुछ तो फीडबैक लोगों का मिल ही जाएगा ना, आपका अपना भी होगा तो पता चल जाएगा कि हाँ किस प्रकार से कैसे उपाय काम करता है। नहीं तो इसके साथ साथ फिर देखा जाएगा क्या होना। बोलिए मोहन गुप्ता जी, मंद मंद मुस्कुरा रहे हैं, अपने ज्ञान से हम लोगों को ज्ञान वर्षा कीजिए, बताइए।
नहीं, मुझे इस सब के बारे में नहीं मालूम था सर, तो मेरे लिए नई बात है। ऐसे लोगों को सुनता था कि दुर्गा सप्तशती का पाठ करते रहते हैं, लेकिन किस लिए करते हैं ये मैं बताता था, मेरे बगल में एक रहते थे ऐसा दुर्गा सप्तशती के पाठ करते रहते थे, लेकिन मेरे से हमेशा लंबी लंबा चौड़ा बातें करते थे काफी देर तक, लेकिन ये नहीं बताते थे कि किस लिए ये पाठ किया जाता है।
जी।
हाँ,
तो यही मैंने आपको किस लिए बता दिया कारण के साथ।
कनक, हाँ हाँ, अब समझ में आया।
नहीं।
कनक धारा सुना था, नाम सुना था। दूसरा श्री सूक्त मैं नहीं सुना था।
हाँ। हम्म।
ये मेरे लिए बिल्कुल ही नई बात है कि मैं, मेरा ये मानना है कि ये सब अपने मन को अलाइन करने का तरीका है। जैसे मन ही शुद्ध न हो तो कोई भी पाठ कोई काम नहीं आएगा।
वहीं तो मैंने पहले भी इसी चीज को कहा ना कि अपने विचार की शुद्धता पहले जरूरी है।
और मेरा तो हाँ, ये जैसे पिछला क्लास कब हुआ था?
जी, संडे को हुआ था।
सैटरडे संडे। हाँ, तो उस वक्त मैं किसी दूसरे जगह गया हुआ था, तो कुछ लोगों से मिला जो मेरे हम उम्र है और लगभग अपना करियर साथ ही शुरू किए थे एक तरह से।
जी जी।
तो काफी देर तक, दो तीन दिनों तक हम लोग बातें करते रहे। तो अब कोई क्या किया, कोई कहाँ पहुंचा, कोई क्या कमाया, क्या, यही सब बातें। तो आधा से ज्यादा समय इसी में बीत रहा था कि पैसा पैसा पैसा, सारे सारे लोग पैसा पैसा कर रहा है।
<laughs>
मेरे को ना वो इरिटेशन होने लगा था। तो मैं अपने को बहुत कमजोर पाया। हाँ। तो, <laughs> तो मैं यही सोच रहा था, तो आज ही सोच रहा था तो मैं, लेकिन सारे के सारे लोग, किसी का बच्चे का ऑपरेशन हुआ, किसी का खुद का कुछ है, चार टैबलेट से कम खाने वाला कोई नहीं है, है ना। ये कोलेस्ट्रॉल का दवाई खा रहे हैं तो ये मेरा ये वाला दवाई खा रहा है। तो ये है कि व्यक्ति हेल्दी रह जाए। जैसे मैं कोई दवाई नहीं खाता, मैं काफी हेल्दी हूँ।
जी।
या आप किसी अपनों के बीमारी से बच गए, खुद के बीमारी से बच गए, ये भी मतलब आपका धन का नुकसान नहीं हुआ तो वो भी एक हिसाब से अर्निंग ही है, है ना। तो हेल्दी विचार है, है ना, अच्छी तरह से सोच सकते हैं। तो यही है। ये सारे जो स्रोत वगैरह है, ये मेरा मानना यह है कि ये मन को अलाइन करना है। और क्योंकि डेली रूटीन बन जाता है तो आपका विचार भी स्वच्छ होने लगता है, है ना। धार्मिक प्रवृत्ति के होने लगते हैं, मंदिर भी जाते हैं तो एक तरह का ऊर्जा जो बोले अच्छा लगता है, है ना। बहुत सालों पहले मैं एक पूजा पाठ से घबराता था, मतलब मुझे लगता था वेस्ट है ये करना। जब इमीडिएटली मेरी शादी हुई थी तो मेरी मिसेस हमेशा कहती रहती थी कि ये करवाना है, पूजा करवाना है। उस जमाने में यहाँ पूजा पाठ संबंधी कोई सामग्री नहीं मिलती थी, तो मैं हमेशा टालते रहता था। एक दिन देखा कि दो पंडित मेरे यहाँ पहुंच गए मेरे ससुराल से।
तो कहा है तो पूजा करवाने आए हैं ना। तो मैं कहा कि चले जाइए वापस, यहाँ पे कोई सामग्री आपको मिलेगा नहीं। तो कहा कि देखता हूँ, तो खुद जो कोई अपना रैंडमली चारों तरफ घूम घाम के जो जो उपलब्ध था सारी चीज खोज करके लाए और पूजा हुआ, लंबा चौड़ा दिन भर लग गया। लेकिन ये सही है, मैं वो पूजा पाठ होने के बाद अच्छा महसूस होने लगा, मतलब कुछ तो पॉजिटिविटी होता है, है ना। उसके बाद मैं किसी को पूजा पाठ करने से मना नहीं किया। अ, कुछ दिनों के लिए तो सचमुच काफी अच्छा रहता है, मतलब माहौल अच्छा रहता है। तो वही आप जो बोले कि अ, मंदिरों में आरती होने से पहले वो कैसे नापते हैं, पेंडुलम है और भी कोई मशीन वगैरह होती है तो आप लोग जानते हैं अगर एनर्जी लेवल है ना।
हम्म। वो तो मशीन तो छोड़िए, आपके शरीर से ही पता चल जाता है। पहले की जो ऊर्जा का स्तर है, आपका शरीर ही सबसे बड़ा मशीन है चेक करने वाला।
हाँ
लेकिन जो नहीं कर पा रहे हैं उनके लिए मैंने कहा जैसे पेंडुलम से चेक की जाती है, वैसे वो अपने आप अनुभव में ही अंतर हो जाता है। जब मंत्रोच्चार चालू हो जाएगा तो आप देखिए कि वहां आपको कैसा महसूस हो रहा है, समझ रहे हैं।
हाँ
बाकी पेंडुलम जो लोग यूज करते हैं वो उसके द्वारा चेक कर सकते हैं। शरीर शरीर ही महसूस करने लगता है। कहीं भी आप जाएंगे, कुछ ऐसे जगह पे आप चले गए जहाँ की ऊर्जा सही नहीं है, आपको तुरंत बेचैनी हो जाएगा, यहाँ से भागे, यहाँ से चलें, अच्छा फील नहीं होगा, सिर में दर्द हो जाएगा, सिर में भारीपन हो जाएगा। हमारा शरीर ही सबसे बड़ा मशीन है। वहीं कुछ ऐसा जगह है जहाँ आप गए दस मिनट के लिए, घंटों बीत गए, आपको पता ही नहीं चला, आपको लग रहा है थोड़ा और देर यहाँ रुकते हैं, थोड़ा और ठहरते हैं, इसका मतलब वहाँ की एनर्जी अच्छी है, वहाँ की पॉजिटिविटी अच्छी है, अच्छे थॉट्स, अच्छे ख्याल आएंगे। नहीं तो ये चीजें काम करते हैं।
हाँ।
फिर मैंने ये भी कहा, देखिए कोई भी आदमी ये जो भी पूजा पाठ है, स्त्रोत है, मंत्र है, ये आवश्यक नहीं है। यदि ईश्वर में आपकी श्रद्धा है, आपकी कनेक्टिविटी है, तो ये मंत्र, ये श्लोक, ये बाधा उसमें नहीं है कि यदि किसी को नहीं आता तो वो नहीं जुड़ सकता। समझ रहे हैं, सीधी सी बात है। इसमें वो अलग मैटर, मैंने आपको शायद एक बार पहले क्लास में बताई भी थी, मेरे गाड़ी का जब एक्सीडेंट हुआ था, चारों तरफ कहीं कुछ भी जब समझ नहीं आया, एक माता का मंदिर है, मैं वहां गया और मैंने इस तरह से वहां कंप्लेन की, बाद में मुझे समझ में आया, अरे वो क्या, मैंने यही कहा कि जैसे आज के बाद मैं इस मंदिर में कभी नहीं आऊंगा जब तक मेरा वो काम सॉल्व नहीं हो जाता। और जमीन के लिए मैंने पैसा रखा था कि जमीन नहीं हो जाती तो मैं मंदिर में नहीं आऊंगा। और मैं ऑलमोस्ट पता नहीं उस मंदिर में जमीन 2018 की बात, सितंबर मार्च, चार तीन सात महीने में उस मंदिर में नहीं गया।
सेवन मंथ्स। वहाँ मंदिर के बाहर से ही बस ऐसे हाथ जोड़ लेता था, चला जाता था, क्योंकि जो पैसा मैंने ज़मीन के लिए रखा था वो गाड़ी के एक्सीडेंट में चला गया था। अब मुझे लगा वो होगा नहीं, लेकिन इन किन प्रकार ने कुछ ऐसा हुआ कि 2019 के मार्च में ज़मीन हो गई और 2018 के सितंबर की वो घटनाक्रम थी। अब जब मैं गया तो मुझे रियलाइज़ हुआ कि मैंने किस आधार पे क्यों कहा। <laughs> समझे? मतलब क्या क्या भगवान से पूछ के मैंने गाड़ी खरीदी थी? नहीं, मैंने, उन्होंने तो कहा नहीं था कि तुम गाड़ी खरीद लो, वो मेरा सेल्फ का डिसीजन था। वो चीजें हुई, इस प्रकार से हुआ, मामला फंसा हुआ है। लेकिन जो भी वहां जाने के बाद जब कहीं से कोई रास्ता नजर नहीं आया तो मुझे लगा कि यहीं पे मिलेगा, और वहीं जाने के बाद वो चीजें मैंने वहां कही। वो बोला ये पैसा जो जमीन के लिए मैंने रखा है वो गाड़ी में तो जा रहा है, लेकिन जब तक मैं जमीन नहीं खरीदूंगा मैं यहाँ नहीं आऊंगा। तो मतलब उस चीज का नहीं है, होना ही चाहिए ना। अब मुझे लास्ट बिलीफ, लास्ट भरोसा वहीं पे था। अब लगा कि अब कोई भी दूसरा कोई मदद अब मिलने वाला नहीं है। सारे जो अपने बनाए हुए आपके सपोर्ट सिस्टम है, आदमी कब तक गुरूर में रहता है? जब तक उसको लगता है कि मैंने ये बनाया, मैंने ये बनाया, मैंने ये रखा, मेरा किया हुआ, तब तक वो गुरूर में रहता है। जब ये चीजें खत्म हो जाती हैं तो पता चलता है अरे ये तो कुछ नहीं है, तब वो याद आता है भगवान की <laughs> ये चीज। तो वही चीज था। तो ये चलिए, सबका अपना अपना पर्सनल एक्सपीरियंस हो सकता है, अलग अलग चीजें वेरी करेंगी सबका। ये कोई जरूरी नहीं है कि जो मैंने कहा यही सेम चीजें आपको माननी है, आपको अनुभव करना है। हर एक आदमी को इस चीज को सीखना है, समझना है कि उसका क्या एक्सपीरियंस है उस हिसाब से। लेकिन हाँ, जैसे ASTROLOGY के शुद्ध ज्योतिष के पॉइंट ऑफ व्यू से हम बात करें कि जितने उपाय मैंने आपको बताए हैं, यदि कोई आदमी इस चीज को करता है तो डेफिनेटली उसको लाभ मिलेगा। कर्म भी एक इंपॉर्टेंट फैक्टर है, यानी वो भी होना चाहिए। होना चाहिए से मतलब है कि आज के समय में जो कर्म की डिमांड है, जैसे हम इस ASTROLOGY फील्ड की ही ले लेते हैं, आज से पाँच सात साल पहले ये था कि आप ज्योतिष करते हैं, आप अपने शहर में कहीं एक ऑफिस खोल लिए, लोग आते हैं, देख रहे हैं, बता रहे हैं, काम चल रहा है। आज की परिस्थिति की डिमांड है कि आपको ग्लोबल होना पड़ेगा। जो मास मीडिया है आपका, ये यूट्यूब है, फेसबुक है, ट्विटर है, इससे आपको कनेक्ट होना पड़ेगा, अलग-अलग तरह से आपको जुड़ना पड़ेगा। तो ये चीज़ें इस परिस्थिति की डिमांड है। प्रोफेशन की भी आप बात कर रहे हैं तो आप सिर्फ इस तरह से कह देना कि सरकारी नौकरी होगी, प्राइवेट होगा, बस इस तरह से करने से नहीं होगा। आपका जो ज्ञान है वो आज के परिवेश में, आजकल आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का ज़माना है, चैट जीपीटी के ज़माना है, रोबोटिक्स है, नहीं तो इस तरह से आपको ढालना पड़ेगा ना अपने आप को कि आप आज के परिवेश से कनेक्ट हो सके। अब ये चीज़ें आप नहीं करें, आप एकदम रेसिस्टेंस टू चेंज हो जाएंगे, नहीं मुझे बदलना ही नहीं है, फिर दिमाग में यही होगा सिर्फ हम मंत्र ही पढ़ते रहे। तो मुझे लगता है कि ये प्रैक्टिकल नहीं है कि वो जो आपके काम का डिमांड है वो समय के साथ आप उसमें भी बदलाव करें, वो चीज़ें होनी चाहिए समय के साथ। क्या मेरा तो मानना है समय के पहले बदल जाए तो ज़्यादा बेटर है।
नहीं, समय से आगे चलें तो ज़्यादा बेटर है, लेकिन ना आगे तो कम से कम समय के साथ चीज़ें चेंज करते रहें अपने हर एक चीज़ों में। कोई VASTU करता है, अब वो सिर्फ वो पुराना वाला कॉन्सेप्ट होता रहेगा कि ये इस तरह से घर नॉर्थ में खाली ज़मीन होना चाहिए, ईस्ट में होना चाहिए, कहाँ मिलेगा घर के लिए तो ज़मीन ही नहीं है तो खाली ज़मीन कहाँ से लोग लेके आएंगे। ज़मीन तो छोड़िए, आज फ्लैट का कल्चर हो गया, बहुत सारी चीज़ें हो गई। अब उस ज्ञान को आप आज के नॉलेज के अनुसार अपडेट नहीं करेंगे तो फिर क्या होगा, मार्केट से बाहर हो जाएंगे। तो ये चीज़ भी एक प्रैक्टिकल फैक्टर है, बड़ा फैक्टर है। साथ साथ ये भी चीज़ें आपको अलाइन करने के लिए आपके कर्म को, आपके जो जो भी सोच है उसके परिणाम को तो एक अच्छा रिजल्ट देता है। बाकी आप करेंगे इसको, जो लोग भी करना चाहें पंद्रह बीस दिन एक महीना इसको करके किसी भी एक पॉइंट को पकड़िए और करके देखिए क्या चेंजेस आते हैं इस क्लास में। आप बताइए, हर एक आदमी को पता चलेगा। नहीं, जो भी पाँच छः हमने बताई है उसमें से किसी एक को भी पकड़ लीजिए, एक दो जो आप कर सकते हैं वो कीजिए, बेटर रहेगा। ठीक है।